हेलो फ्रेंड्स, मैं विकास आपका स्वागत करता हूं B-Link में। सो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम कुछ इस प्रकार का एक 3D cube create करने वाले हैं with the help of HTML and CSS। काफ़ी इजी एंड इंटरेस्टिंग है। इस क्यूब को क्रिएट करने के लिए हमने छह अलग अलग साइड्स को क्रिएट कर रखा है और हर एक साइड को एक सही एंगल एंड पोजीशन पर कुछ इस तरीके से फिक्स कर रखा है जिससे कि साइड्स की एजेस दूसरे साइड के एजेस को प्रॉपर तरीके से टच कर रहा है, जिससे कि यहाँ पर एक 3D cube create हो रहा है। इस क्यूब को थोड़ा और अच्छे तरीके से समझने के लिए कि कौन से साइड्स को कौन से एंगल एंड पोजीशन पर फिक्स कर रखा है, एक एप्लीकेशन क्रिएट कर रखा है। फ्रेंड्स, इस एप्लीकेशन को क्रिएट करने के लिए हमने HTML, CSS, JavaScript and Angular JavaScript का यूज़ किया है। चलिए अब हम बात करते हैं इस क्यूब की। इस क्यूब को क्रिएट करने में जो हमने छह साइड्स को क्रिएट कर रखा है, उन छह साइड्स के लिए हमने यहाँ पर अलग अलग से एक कंट्रोल क्रिएट कर रखा है, जिससे कि हम ये देख सकते हैं कि कौन से एक्सिस को कितने डिग्री पर हमने रोटेट कर रखा है। सो फ्रेंड्स, आप ये देख सकते हैं कि जो फ्रंट साइड है, फ्रंट साइड की जो X axis and Y axis की वैल्यू हमने जीरो ले रखा है, बट यहाँ पर जेड एक्सिस की वैल्यू को हमने हंड्रेड पिक्सल ले रखा है। सिर्फ हमने फ्रंट साइड में ही नहीं बल्कि जितने भी साइड्स क्रिएट कर रखे हैं इन सारे के सारी जेड एक्सिस की वैल्यू को हमने हंड्रेड पिक्सल ही ले रखा है। जबकि यहाँ पर बैक साइड के लिए हमने इसकी एक्स एक्सिस की वैल्यू को minus one eighty degree and Y axis की वैल्यू को हमने जीरो ले रखा है। एंड लेफ्ट साइड के लिए एक्स एक्सिस की वैल्यू को जीरो एंड वाई एक्सिस की वैल्यू को हमने माइनस नाइन्टी डिग्री ले रखा है। राइट साइड के लिए एक्स एक्सिस की वैल्यू को जीरो एंड वाई एक्सिस की वैल्यू को हमने नाइन्टी डिग्री ले रखा है। एंड यहीं पर टॉप साइड के लिए एक्स एक्सिस की वैल्यू को 90 डिग्री एंड वाई एक्सिस की वैल्यू को जीरो डिग्री ले रखा है। एंड बॉटम साइड के लिए एक्स एक्सिस की वैल्यू को minus ninety degree and Y axis की वैल्यू को हमने जीरो ले रखा है। एंड यहाँ से इस एनिमेशन की एक्स एक्सिस को कंट्रोल कर सकते हैं एंड यहाँ से इस एनिमेशन की वाई एक्सिस को कंट्रोल कर सकते हैं। एंड यहाँ से इस एनिमेशन की टाइमिंग को चेंज कर सकते हैं एंड यहाँ से इस क्यूब की ओपेसिटी को कम या ज़्यादा कर सकते हैं। चलिए अब हम बात करते हैं सबसे पहले फ्रंट साइड की। सो फ्रेंड्स, आप ये देख सकते हैं कि फ्रंट साइड में जो X axis and Y axis की वैल्यू को हमने जीरो ले रखा है, बट यहाँ पर जेड एक्सिस की वैल्यू को 100 पिक्सल एंड इसके कलर को रेड ले रखा है। यहाँ पर हमने कोई सा भी अभी फाइल नहीं ले रखा है। अगर हम जेड एक्सिस की वैल्यू को चेंज करें, पर उससे पहले इसकी एनिमेशन की जो टाइमिंग है इसको हम चेंज करते हैं। इसकी एनिमेशन की टाइमिंग को थोड़ा सा ज़्यादा करेंगे जिससे कि अपना जो एनिमेशन है वो स्लो हो जाएगा, जैसे कि आप ये देख सकते हैं।
चलिए अब जैसे ही हम इसकी जेड एक्सिस की वैल्यू को चेंज करते हैं, सो फ्रेंड्स आप ये देख सकते हैं जैसे हमने जेड एक्सिस की वैल्यू को बढ़ाना शुरू किया, ये अपने सेंटर पॉइंट से जेड एक्सिस की तरफ मूव कर चुका है। फ्रेंड्स इस जेड एक्सिस की मैक्सिमम वैल्यू हमने 200 पिक्सल एंड मिनिमम वैल्यू हमने माइनस टू हंड्रेड पिक्सल दे रखा है। चलिए जैसे ही हम इस जेड एक्सिस की वैल्यू को जीरो करते हैं तो फ्रेंड्स आप ये देख सकते हैं कि जो फ्रंट साइड है अपने सेंटर पॉइंट पर कुछ इस तरीके से फिक्स हो चुका है। अगर हम इसकी जेड एक्सिस की वैल्यू को माइनस में रखें तो आप ये देख सकते हैं जो अपना फ्रंट साइड है वो जेड एक्सिस पर माइनस वैल्यू के साथ आगे की तरफ मूव कर रहा है 200 पिक्सल तक। चलिए इसकी वैल्यू को वापस से हम जीरो कर लेते हैं कुछ इस तरीके से। और इस बार जैसे ही हम वाई एक्सिस की वैल्यू को चेंज करते हैं तो फ्रेंड्स आप ये देख सकते हैं कि जो अपना फ्रंट साइड है वाई एक्सिस पर कुछ इस तरीके से रोटेट करने लगा है। चलिए अब इसकी भी वैल्यू को हम जीरो कर लेते हैं एंड इस बार एक्स एक्सिस को चेंज करते हैं। इस बार जैसे ही हम एक्स एक्सिस को चेंज करते हैं तो अपना जो फ्रंट साइड है कुछ इस तरीके से एक्स एक्सिस पर रोटेट करने लगा है। और इसी तरीके से हमने हर एक साइड की वैल्यू को कुछ इस तरीके से फिक्स कर रखा है जिससे कि यहाँ पर एक 3D cube क्रिएट हो रहा है। चलिए इसकी जेड एक्सिस की वैल्यू को वापस से हम 100 पिक्सल रख लेते हैं कुछ इस तरीके से एंड यहाँ से हर एक साइड की कलर को हम चेंज कर सकते हैं। चलिए इसके कलर को भी चेंज किया जाए। सबसे पहले इसकी कलर को हम कुछ इस तरीके से लेंगे 51 करके और सारे के सारे साइड्स में सेम कलर अप्लाई कर लेते हैं, जैसे कि 51, यहाँ पर भी रखेंगे हम 51, यहाँ पर भी रख लेते हैं 51, यहाँ पर भी रखेंगे 51 एंड 51। फ्रेंड्स आप चाहें तो यहाँ से इस क्यूब की ओपेसिटी को और भी ज़्यादा कर सकते हैं जिससे कि इसकी जो ट्रांसपेरेंसी है बिल्कुल ही ऑफ हो जाएगी। करके देख लेते हैं। जैसे हमने इसकी ओपेसिटी को ज़्यादा किया फ्रेंड्स आप ये देख सकते हैं इस क्यूब की जो ट्रांसपेरेंसी थी वो बिल्कुल ही अब ऑफ हो चुकी है। चलिए इसको वापस से हम 0.5 ओपेसिटी अप्लाई कर लेते हैं कुछ इस तरीके से। अब हम चाहें तो इस साइड में इमेज फाइल का भी यूज़ कर सकते हैं। उसके लिए हमें इस बटन पर एक बार क्लिक करना होगा एंड यहाँ से हमें कोई सी भी इमेज फाइल को चूज़ कर लेना होगा। जैसे हम यहाँ से इस फाइल को सिलेक्ट करते हैं और इसी इमेज फाइल को हम सारे साइड में यूज़ कर लेते हैं कुछ इस तरीके से। लेफ्ट साइड के लिए भी, राइट साइड के लिए भी, टॉप साइड के लिए भी बॉटम साइड के लिए भी। और अब हम इसकी ओपेसिटी को वापस से वन कर लेते हैं। जैसे हमने इसकी ओपेसिटी को वन किया फ्रेंड्स, आप ये देख सकते हैं कि जो अपना क्यूब था अब कुछ इस तरीके से क्रिएट हो चुका है। अगर आप चाहें तो इसकी एनिमेशन को भी चेंज कर सकते हैं। इसके लिए आपको जो एक्स एक्सिस है इसकी वैल्यू को आप जैसे जीरो करेंगे सो फ्रेंड्स आप ये देख सकते हैं जो एनिमेशन है कुछ इस तरीके से रोटेट करने लगा है। एंड जैसे आप चाहते हैं कि वाई एक्सिस पर रोटेट करें तो आपको इसे 360 डिग्री एंड वाई एक्सिस की वैल्यू को जीरो कर लेना होगा। तो फ्रेंड्स आप ये देख सकते हैं कि किस तरीके से अब ये वाई एक्सिस पर रोटेट करने लगा है। चलिए इसको भी हम 360 डिग्री ही कर लेते हैं। फ्रेंड्स अगर आप चाहें तो ये जो क्यूब है इसको आप अलग-अलग डिज़ाइन क्रिएट कर सकते हैं। आपको करना क्या होगा कि जो यहाँ से जो भी हमने वैल्यू दे रखा है X Y and Z axis की, आप इसे चेंज कर सकते हैं। चलिए अब हम इसकी जो जेड एक्सिस की वैल्यू है इसे हम जीरो कर लेते हैं, जैसे कि कुछ इस तरीके से। जैसे ही हम जेड एक्सिस की वैल्यू को चेंज करते जा रहे हैं फ्रेंड्स आप ये देख सकते हैं कि जो अपना क्यूब है वो कुछ इस तरीके से क्रिएट होता जा रहा है। इसे भी जीरो कर लेते हैं एंड इसे भी हम जीरो कर लेते हैं। सो फ्रेंड्स आप ये देख सकते हैं जो अपना क्यूब था अब कुछ इस तरीके से एक नए डिज़ाइन में क्रिएट हो चुका है। आप चाहें तो इस इमेज फाइल को भी चेंज कर सकते हैं। चलिए इसे भी हम चेंज कर लेते हैं। इस बार हम जी I F picture का यूज़ कर लेंगे कुछ इस तरीके से। चलिए अब हम बैक साइड में भी यूज़ कर लेते हैं, लेफ्ट के लिए भी, राइट साइड के लिए भी, टॉप साइड के लिए भी एंड बॉटम साइड के लिए भी। जैसे ही हमने इमेज फाइल को चेंज किया फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि जो अपना क्यूब था अब कुछ इस तरीके से दिखाई देने लगा है। आप चाहें तो इस डिज़ाइन को भी चेंज करके कोई दूसरा डिज़ाइन क्रिएट कर सकते हैं। चलिए अब हम दूसरे डिज़ाइन को भी क्रिएट करते हैं। इसके लिए हम फ्रेंड्स क्या करेंगे, जो जितने भी हमने वैल्यू दे रखा है इसको वापस से हम जीरो कर लेंगे। चलिए इसको भी हम जीरो कर लेते हैं, इसे भी जीरो कर लेते हैं, इसे भी हम जीरो कर लेते हैं एंड इसे भी हम जीरो कर लेते हैं। जैसे ही हमने सारे साइड की जो वैल्यू है जीरो कर लिया फ्रेंड्स आप ये देख सकते हैं कि छः के छः साइड्स एक के ऊपर ओवरलैप हो चुके हैं। चलिए अब हम एक काम करते हैं, अब इसमें जो जेड एक्सिस की वैल्यू है इसे हम चेंज करते हैं। हमने जो फ्रंट साइड की वैल्यू है वो जीरो ही रखना है एंड बैक साइड की वैल्यू को हमें 20 पिक्सल एंड इसे 40 पिक्सल, 60 पिक्सल, 80 पिक्सल एंड 100 पिक्सल कर लेते हैं। जैसे हमने इसकी वैल्यू को जेड एक्सिस की वैल्यू को चेंज किया, फ्रेंड्स आप ये देख सकते हैं ये जो अपना डिज़ाइन है वापस एक नए डिज़ाइन में क्रिएट हो चुका है। ये जो डिज़ाइन है हमें एक लेयर जैसा कुछ क्रिएट हो चुका है। फ्रेंड्स जैसे इस पेज को हम रिफ्रेश करते हैं तो जो हमने बाय डिफ़ॉल्ट वैल्यू सेट कर रखा है वह क्यूब पर ही कर रखा है। जैसे इस पेज को रिफ्रेश करते हैं तो अपना क्यूब जो है वापस से क्रिएट हो जाएगा। चलिए एक बार इस पेज को रिफ्रेश करते हैं। जैसे हमने पेज को रिफ्रेश किया फ्रेंड्स आप ये देख सकते हैं अपना जो क्यूब है वापस से क्रिएट हो चुका है। तो चलिए अब हम इस क्यूब को क्रिएट करते हैं with the help of HTML and CSS। उसके लिए सबसे पहले हमने एक 3D Cube नाम से फोल्डर क्रिएट कर रखा है। फिलहाल के लिए ये फोल्डर बिल्कुल ही खाली है। इसी फोल्डर को अब हम अपने कोड एडिटर में ओपन कर लेते हैं। मैं यहाँ पर कोड एडिटर के लिए ब्रैकेट का यूज़ कर रहा हूँ। आप अपने अकॉर्डिंग कोई सा भी कोड एडिटर यूज़ कर सकते हैं जिसमें आप ज़्यादा कंफर्टेबल हैं। यहाँ से हम एक नई फाइल लेंगे एंड इस फाइल को हम सेव करते हैं। इस फाइल का नेम देंगे हम 3D cube dot H T M L और इसे हम सेव करते हैं। एंड यहाँ से लाइव प्रीव्यू वाले ऑप्शन को इनेबल कर लेते हैं, जिससे कि हमारा कोडिंग पार्ट एंड उसका रिजल्ट भी साथ के साथ दिखाई देता रहे। चलिए एक बार इस कोड एडिटर को भी रिसाइज कर लेते हैं कुछ इस तरीके से। तो अब हम यहाँ से अपनी कोडिंग को स्टार्ट कर लेते हैं। यहाँ पर लिखेंगे doc type H T M L and H T M L के साथ आगे बढ़ेंगे। यहाँ पर लिखेंगे हेड एंड हेड के इनसाइड में रखेंगे टाइटल एंड इसका टाइटल रखेंगे हम 3D cube. अब बारी आती है अपनी बॉडी टैग की, तो यहाँ पर लिखेंगे बॉडी एंड बॉडी टैग के इनसाइड में ही जो अपना क्यूब है उसके स्ट्रक्चर को क्रिएट कर लेते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले लेंगे क्लास, जैसे कि डिव क्लास एंड इस क्लास का नेम रखेंगे हम कंटेनर एंड इस कंटेनर को हम क्लोज कर लेते हैं। एंड इस कंटेनर के इनसाइड में एक और क्लास लेंगे, जैसे कि डिव क्लास एंड इस क्लास का नेम रखेंगे हम क्यूब। इसे भी हम क्लोज कर लेते हैं और इसके इनसाइड में एक और क्लास ले लेते हैं, जैसे कि डिव क्लास एंड इस क्लास का नेम रखेंगे हम साइड एंड इसे भी हम क्लोज कर लेते हैं। सो फ्रेंड्स, जितना भी हमने अभी तक स्ट्रक्चर क्रिएट किया है, हम चाहते हैं कि सबसे पहले इसके ऊपर स्टाइल को अप्लाई करें, बाकी का प्रोसेस हम आगे करने वाले हैं। तो यहाँ पर हम लिखेंगे हेड सेक्शन में स्टाइल एंड इसी स्टाइल टैग के अंदर अपने सारी की सारी CSS की कोडिंग को करने वाले हैं। तो यहाँ पर लिखेंगे स्टार प्रॉपर्टी के साथ आगे बढ़ेंगे। इसकी जो मार्जिन रखेंगे हम वो रखेंगे जीरो एंड जो इसकी पैडिंग है इसकी पैडिंग को भी रखेंगे हम जीरो। जो बॉक्स की साइजिंग है वो रखेंगे हम बॉर्डर बॉक्स। ठीक है, चलिए अब बारी आती है अपने कंटेनर की। तो यहाँ पर लिखेंगे कंटेनर एंड कंटेनर की जो विड्थ है वो रखेंगे हम हंड्रेड परसेंट एंड जो इसकी मिनिमम हाइट है वो रखेंगे हम हंड्रेड वी एच, जिससे कि ये पूरे के पूरे हाइट को कवर कर सके। जो इसकी बैकग्राउंड कलर है वो रखेंगे हम लाइट ग्रे। फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि जैसे हमने इसके बैकग्राउंड कलर को लाइट ग्रे किया, यहाँ पर रिजल्ट भी लाइट ग्रे शो होने लगा है। ठीक है, चलिए अब यहाँ पर लिखेंगे डिस्प्ले रखेंगे हम फ्लैक्स, जस्टिफाई कंटेंट करेंगे सेंटर एंड अलाइनमेंट की जो आइटम्स हैं इसे भी रखेंगे हम सेंटर। और इस कंटेनर में एक प्रॉपर्टी ऐड करेंगे जो कि इस 3D cube के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, जो कि है रिस्पेक्टिव, वो रखेंगे हम 800 पिक्सल। इस रिस्पेक्टिव की वैल्यू हम जितना ही ज़्यादा रखेंगे अपना 3D cube उतना ही क्लियर दिखाई देगा। अगर इसकी वैल्यू को हम कम करते हैं तो जो अपना 3D cube है वो बिल्कुल ही पास है और बहुत ही बड़ा हमें दिखाई देगा। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर लिखेंगे हम क्यूब एंड इस क्यूब की जो विड्थ रखेंगे हम वो रखेंगे 200 पिक्सल एंड जो इसकी हाइट है वो रखेंगे हम 200 पिक्सल कुछ इस तरीके से। एंड जो इसकी पोजीशन है वो रखेंगे हम एब्सोल्यूट एंड यहाँ पर रखेंगे हम ट्रांसफॉर्म की जो स्टाइल है वो रखेंगे हम प्रिजर्व 3D कुछ इस तरीके से। और इस क्यूब पर हम एनिमेशन भी अप्लाई करने वाले हैं, तो यहाँ पर लिखेंगे एनिमेशन और यहाँ पर हम एनिमेशन की टाइमिंग रखेंगे, जैसे कि हम यहाँ पर रखेंगे फाइव एस। एनिमेशन का नेम रखेंगे, जैसे कि यहाँ पर है स्पिन रख लेते हैं हम, लीनियर इन्फिनिटी कुछ इस तरीके से। अब बारी आती है अपनी साइड्स की, तो यहाँ पर लिखेंगे साइड एंड साइड की जो विड्थ रखेंगे हम वो रखेंगे 200 पिक्सल। जो हाइट है इसकी हाइट भी रखेंगे हम 200 पिक्सल। इसकी भी पोजीशन रखेंगे एब्सोल्यूट एंड इसकी जो बॉर्डर है वो रखेंगे हम 1 पिक्सल सॉलिड ब्लैक कुछ इस तरीके से। और जो इस साइड क्लास के इनसाइड में टेक्स्ट रखेंगे उसके लिए भी कुछ प्रॉपर्टी एंड वैल्यू को अप्लाई कर लेते हैं, जैसे कि टेक्स्ट अलाइनमेंट वो रख लेते हैं सेंटर, जिससे कि जो टेक्स्ट है हॉरिजॉन्टली सेंटर में होना चाहिए और हम चाहते हैं वही टेक्स्ट वर्टिकली भी सेंटर में होना चाहिए। तो यहाँ पर लिखेंगे लाइन हाइट, वो रखेंगे 200 पिक्सल कुछ इस तरीके से। एंड टेक्स्ट का जो कलर रखेंगे हम वो रखेंगे हम वाइट कुछ इस तरीके से। एंड फॉन्ट की जो विड्थ है वो रखेंगे हम 900 कुछ इस तरीके से। एंड इस साइड की ओपेसिटी है, इसकी ओपेसिटी भी रख लेते हैं हम कुछ इस तरीके से। इसकी ओपेसिटी रखेंगे हम 0.5, ठीक है। ये जो साइड हमने क्रिएट कर रखा है ये सारे के सारे साइड में इस क्लास का यूज़ करने वाले हैं। तो सबसे पहले अब हम फ्रंट साइड को क्रिएट करने वाले हैं। तो यहाँ पर हम लिखेंगे इसी क्लास के साथ में हम रखेंगे फ्रंट एंड यहाँ पर भी रखेंगे फ्रंट कुछ इस तरीके से। और अब हम यहाँ से फ्रंट की क्लास को क्रिएट करेंगे। तो यहाँ पर लिखेंगे डॉट फ्रंट एंड इस कर्ली ब्रैकेट्स के अंदर में रखेंगे ट्रांसफॉर्म। और इस फ्रंट को हमें किसी भी एंगल पर रोटेट नहीं करना है, तो यहाँ पर हम लिखेंगे ट्रांसलेट जेड। एंड हम चाहते हैं कि जो फ्रंट साइड है अपने सेंटर पॉइंट से जेड एक्सिस की तरफ 100 पिक्सल आगे की तरफ मूव होना चाहिए। तो यहाँ पर लिखेंगे 100 पिक्सल कुछ इस तरीके से। एंड इसका जो बैकग्राउंड कलर रखेंगे हम वो रखेंगे रेड कुछ इस तरीके से। चलिए हमने फ्रंट साइड को तो क्रिएट कर लिया। चलिए अब बारी आती है अपनी बैक साइड की। तो इसी कोड को यहाँ से एक बार कॉपी कर लेंगे कुछ इस तरीके से एंड यहाँ पर इसे एक बार पेस्ट कर लेते हैं। एंड यहाँ पर ये जो क्लास है इस क्लास का नेम रखेंगे हम बैक एंड यहाँ पर भी रखेंगे बैक कुछ इस तरीके से। और यहाँ पर हम बैक के लिए क्लास क्रिएट कर लेते हैं। तो यहाँ पर लिखेंगे डॉट बैक एंड यहाँ पर रखेंगे ट्रांसफॉर्म एंड यहाँ पर जो बैक साइड है बैक साइड को हमें एक्स एक्सिस पर रोटेट करना है। तो यहाँ पर लिखेंगे रोटेट, रोटेट एक्स कितना, हम चाहते हैं कि इसे माइनस वन एट्टी डिग्री पर रोटेट किया जाए। एंड हम चाहते हैं ये जो बैक साइड है अपने सेंटर पॉइंट से जेड एक्सिस की तरफ आगे की तरफ भी मूव करें। तो यहाँ पर लिखेंगे ट्रांसलेट जेड एंड रखेंगे 100 पिक्सल कुछ इस तरीके से। एंड जो इसकी बैकग्राउंड के कलर रखेंगे हम वो रखेंगे ग्रीन कुछ इस तरीके से। पर अभी भी हमें यहाँ पर कुछ भी क्लियर तरीके से नहीं दिखाई दे रहा है। एक काम करते हैं, इस क्यूब में आएंगे एंड यहाँ पर लिखेंगे हम ट्रांसफॉर्म रोटेट एक्स कर लेते हैं एंड यहाँ पर रखेंगे माइनस फोर्टी फाइव डिग्री कुछ इस तरीके से एंड रोटेट वाई कर लेते हैं जीरो डिग्री। सो फ्रेंड्स, अब आप देख सकते हैं कि किस तरीके से अपना दोनों का दोनों साइड दिखाई देने लगा है। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं एंड यहाँ पर अब हम फ्रंट एंड बैक तो क्रिएट कर लिया है, अब क्रिएट करने वाले हैं लेफ्ट साइड को। तो यहाँ पर एक बार फिर से इसे कॉपी कर लेंगे एंड यहाँ पर फिर से पेस्ट कर लेते हैं कुछ इस तरीके से। एंड यहाँ पर लेफ्ट साइड के लिए क्रिएट करने वाले हैं तो यहाँ पर लिखेंगे लेफ्ट एंड यहाँ पर भी लिखेंगे लेफ्ट। अब यहाँ से लेफ्ट साइड के लिए एक क्लास क्रिएट कर लेते हैं, यहाँ पर लिखेंगे left and transform and left side के लिए हमें वाई एक्सिस पर रोटेट करवाना है तो यहाँ पर लिखेंगे रोटेट वाई एंड वाई के लिए रखेंगे माइनस नाइन्टी डिग्री एंड हम चाहते हैं कि सेंटर पॉइंट से ये भी हंड्रेड पिक्सल आगे की तरफ मूव करना चाहिए तो यहाँ पर लिखेंगे ट्रांसलेट जेड एंड हंड्रेड पिक्सल कुछ इस तरीके से। एंड इसकी जो बैकग्राउंड की कलर है वो रखेंगे हम ब्लू कुछ इस तरीके से। जैसे ही हमने लेफ्ट साइड के बैकग्राउंड के कलर को ब्लू अप्लाई किया, फ्रेंड्स आप देख सकते हैं जो अपना लेफ्ट साइड है कुछ इस तरीके से यहाँ पर दिखाई देने लगा है। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। अब हम राइट साइड के लिए काम कर लेते हैं। यहाँ पर एक बार फिर से इसे कॉपी करेंगे एंड यहाँ पर एक बार फिर से पेस्ट कर लेते हैं कुछ इस तरीके से। यहाँ पर लिखेंगे राइट एंड यहाँ पर भी लिख लेते हैं राइट। और अब हम यहाँ से राइट साइड के लिए क्लास क्रिएट कर लेते हैं, लिखेंगे राइट एंड यहाँ पर रखेंगे ट्रांसफॉर्म एंड इसे भी हमें वाई एक्सिस पर ही रोटेट करना है तो यहाँ पर लिखेंगे रोटेट वाई एंड यहाँ पर रखेंगे 90 डिग्री। एंड हम चाहते हैं कि ये इस साइड को भी सेंटर पॉइंट से 100 पिक्सल जेड एक्सिस पर आगे की तरफ मूव होना चाहिए तो लिखेंगे ट्रांसलेट जेड 100 पिक्सल कुछ इस तरीके से। एंड इसकी जो बैकग्राउंड की कलर है वो रखेंगे हम स्काई ब्लू, कुछ इस तरीके से। जैसे हमने इसके बैकग्राउंड के कलर को अप्लाई किया फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं यहाँ पर भी स्काई ब्लू शो होने लगा है। चलिए अब बारी आती है अपनी टॉप साइड की। तो यहाँ पर एक बार फिर से इसे कॉपी कर लेते हैं एंड वापस फिर से पेस्ट कर लेते हैं यहाँ पर। एंड यहाँ पर जो एक क्लास है इसको लिखेंगे टॉप एंड यहाँ पर भी लिख लेते हैं टॉप। और यहाँ से टॉप साइड के लिए क्लास क्रिएट करेंगे जैसे कि डॉट टॉप एंड यहाँ पर लिखेंगे ट्रांसफॉर्म एंड इसे एक्स एक्सिस पर हमें रोटेट करवाना है, तो यहाँ पर लिखेंगे rotate, rotate X and rotate X करेंगे 90 डिग्री एंड सेंटर पॉइंट से जेड एक्सिस की तरफ 100 पिक्सल मूव होना चाहिए अपर साइड की तरफ। तो यहाँ पर लिखेंगे translate Z 100 pixel and इसके जो बैकग्राउंड के कलर है वो रखेंगे हम, वो रखेंगे ब्लैक, कुछ इस तरीके से। चलिए अब बारी आती है अपनी बॉटम साइड की। तो यहाँ से एक बार फिर से इसे कॉपी कर लेते हैं एंड यहाँ पर एक बार फिर से पेस्ट कर लेते हैं कुछ इस तरीके से एंड यहाँ पर लिखेंगे बॉटम एंड यहाँ पर भी रखेंगे बॉटम। अब हम बॉटम साइड के लिए यहाँ से क्लास क्रिएट कर लेते हैं। यहाँ पर लिखेंगे dot bottom and transform and इसे भी हमें एक्स एक्सिस पर ही रोटेट करवाना है, तो यहाँ पर लिखेंगे रोटेट, रोटेट एक्स और यहाँ पर रखेंगे माइनस नाइन्टी डिग्री एंड हम चाहते हैं कि इसे भी सेंटर पॉइंट से जेड एक्सिस की तरफ मूव होना चाहिए, तो लिखेंगे translate Z and hundred pixel कुछ इस तरीके से। एंड इसकी जो बैकग्राउंड कलर रखेंगे हम वो रखेंगे येलो, कुछ इस तरीके से। फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि जिस तरीके से हमने बैकग्राउंड के कलर को अप्लाई किया, जो अपना बॉटम साइड है वो यहाँ पर क्रिएट हो चुका है, पर हमें यहाँ पर प्रॉपर तरीके से दिखाई नहीं दे रहा है। चलिए एक काम करते हैं, अब हम यहाँ से एक एनिमेशन की प्रॉपर्टी को अप्लाई कर लेते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर लिखेंगे at the rate key frames and animation का नेम जो कि हमने ले रखा है स्पिन, एंड यहाँ पर रखेंगे फ्रॉम ट्रांसफॉर्म रोटेट, रोटेट एक्स करेंगे 0 डिग्री एंड रोटेट वाई करेंगे 0 डिग्री, कुछ इस तरीके से। एंड यहाँ पर लिखेंगे टू ट्रांसफॉर्म रोटेट एक्स करेंगे 360 डिग्री एंड रोटेट वाई करेंगे 360 डिग्री। सो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं जो अपना क्यूब है कुछ इस तरीके से रोटेट करने लगा है ये। और अब यहाँ से हम एक बार क्यूब में देखते हैं, अब इसकी कोई हमें रिक्वायरमेंट नहीं है, तो यहाँ से इस ट्रांसफॉर्म वाली प्रॉपर्टी को यहाँ से रिमूव कर लेते हैं और इस फाइल को हम एक बार सेव कर लेते हैं और इस पेज को एक बार रिफ्रेश कर लेते हैं कुछ इस तरीके से। सो फ्रेंड्स, अपना ये 3D cube बिल्कुल क्रिएट हो चुका है। ये रही अपनी सारी की सारी कोडिंग एंड ये रहा अपना रिजल्ट। सो फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। साथ ही साथ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.